हेलो सो नमस्कार, गुड आफ्टरनून। आप लोग कैसे हैं? I think दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों यहाँ पर काफ़ी दिनों से इस वैकेंसी को लेकर के कोई नोटिफिकेशन, साथ ही साथ दोस्तों कोई वीडियो या फिर कोई इन्फॉर्मेशन दोस्तों आप तक नहीं पहुँच रही थी। तो मुझे लगा दोस्तों आप तक जो है आपसे कुछ बातें करनी चाहिए इस भर्ती को लेकर के कि कितनी सीटें जो है आने के चांसेज हैं, कब तक आएंगे, क्या हमें पढ़नी चाहिए या फिर तैयारी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. हमारे चैनल पर दोस्तों अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर भर्ती को लेकर के। दोस्तों भर्ती आचार संहिता लगने से पहले हम लोगों ने बहुत कोशिश की थी और वहाँ पर जा कर के शक्ति भवन में सब लोगों ने जो है अधिकतर लोगों ने जा कर के वहाँ पर ज्ञापन भी दिया था वैकेंसी निकालने के लिए, लेकिन दोस्तों वहाँ पर वैकेंसी नहीं निकाली गई। बस बता दिया कि हाँ जो है वैकेंसी आ जाएगी, शासन तक जो है भेज दिया गया है लेटर। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी अभी तक कोई नोटिफिकेशन, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई। लेकिन दोस्तों ये संभव तभी था जब आचार संहिता नहीं लगा था। आचार संहिता लगने के बाद कोई नई भर्ती, नया रिक्वायरमेंट नहीं हो सकता है। तो अभी जो है दोस्त, जब तक इलेक्शन चुनाव जो कंप्लीट नहीं हो जाता है इसके पहले जो है दोस्तों हम कोई उम्मीद नहीं करते हैं, क्योंकि आचार संहिता तब तक लगा रहेगा। दस मार्च को दोस्तों यहाँ पर आपका काउंटिंग है, उस दिन जो है आ, ये मत मिलेगा, पता चल जाएगा कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, काउंटिंग होगी उस दिन। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पंद्रह से बीस दिन यानी एक महीने मान लो मंत्रिपरिषद के गठन और विभाग का बंटवारा होगा, मतलब शपथ ग्रहण होगा। इसके बाद आपको आपको दोस्तों यहाँ पर लखनऊ एक बार फिर से शक्ति भवन में ऑफिस में ज्ञापन देना होगा। आ, वही सारी चीज़ें जो हम पहले किया करते थे वही सारा चीज़ आपको जा कर के शक्ति भवन में सब लोगों को ज्ञापन देना होगा। और दोस्तों इस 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 टॉपिक पर दोस्तों बताया जाए कैसे कैसे क्या करना आगे, क्योंकि तुरंत वैकेंसी तो आनी नहीं है जब तक उनको हम जो है बताएंगे नहीं। अगर बाबा की सरकार आती है तो दोस्तों आपको थोड़ा सा मेहनत और करना होगा, लेकिन अगर सरकार किसी दूसरे पार्टी की आती है तो वहाँ पर आपको वहाँ पर जा कर के दोस्तों फिर से उनको अवगत कराना होगा कि हमारी वैकेंसी इतनी आनी थी, नहीं आई है। दोस्तों यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आने के चांसेज हैं शपथ ग्रहण के बाद। तो बस आप लोग यहाँ पर रही बात की दूसरी बात यही रही कि आप पढ़ाई करें कि ना करें, तैयारी करें कि ना करें, जब वहाँ पर ज्ञापन दिया जाएगा तो फिर आपको पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा दोस्तों। एक महीने का मौका मिलेगा, वैकेंसी आ जाएगी, एक महीने बाद आपकी परीक्षा करा ली जाएगी। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी अभी से जो है आप लोग बिल्कुल स्टडी अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल जारी रखें, जो आप पढ़ाई कर रहे हैं बिल्कुल पढ़ते रहें। और ये कतई दिमाग में मत सोचिए कि नहीं अभी जो है भर्ती नहीं है तो इलेक्शन चल रहा है तो आपको वक्त नहीं मिलेगा, क्योंकि अचानक वैकेंसी आएगी तो आपको पढ़ने का वक्त नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, बस एक मोटिवेशन वीडियो था कि आप तक आपको जो है बता दूं कि कम से कम आप लोग मोटिवेट रहें, पेशेंस रखें, धैर्य बना कर रहें, वैकेंसी आएगी। जितने भी छात्र यहाँ पर आप वीडियो देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है बिल्कुल जुड़े रहना, सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जब भी वैकेंसी आएगी दोस्तों, कोई नोटिफिकेशन कोई इन्फॉर्मेशन आएगी, हम सबसे पहले सबसे फास्ट आपको ज़रूर प्रोवाइड कराते हैं। नमस्कार।